नमस्कार साथियों, मैं हूं यशपाल और स्वागत है आप सबका आज की इस मेरी वीडियो में। सो आओ मिलकर शुरू करते हैं। आज का जो पहला शब्द है वो है प्रीपॉन्डरेंट। प्रीपॉन्डरेंट का मतलब होता है अग्रणी। किसी ग्रुप में ये वस्तुओं का ग्रुप हो सकता है, चाहे व्यक्तियों का ग्रुप हो सकता है, और उस बहुत बड़ा समूह यानी ग्रुप के में से जब हम किसी एक वस्तु को महत्व देते हैं, एक को थोड़े ज़्यादा या तवज्जो देते हैं, ध्यान देते हैं, तो उसको बोलते हैं कि जिसको ज़्यादा ध्यान दे वो प्रीपॉन्डरेंट है, सबसे अग्रणी है, महत्व सबसे ज़्यादा महत्व रखता है। जो सबसे चीज़ बहुत सारे ग्रुप में, समूह में कोई ज़्यादा महत्व रखती हो वो वस्तु हो सकती है या कोई इंसान हो सकता है, उसको क्या बोलेंगे? प्रीपॉन्डरेंट। अगला शब्द है डिसिसिवली। डिसिसिवली का मतलब होता है निर्णायक तरीके से, इफेक्टिवली, बहुत क्विकली। जैसे मान लो आप कोई कोई डिसीजन लेना है कि आपको लाइफ में कोई कोई युद्ध शुरू हो गया किसी का, जैसे मान लो इंडिया और पाकिस्तान का युद्ध शुरू हो गया, अब इंडिया को डिसिसिवली निर्णय लेना है कि जल्दी से कि क्या किया जाए, तो जो भी इंडिया डिसीजन लेगा तुरंत तो उसको ना डिसिसिवली इंडिया ने कि हम अपना फ्रंट खड़ा किया कि लड़ाई करनी है या नहीं करनी है, डिसाइड करना दो मिनट में, तो उसको बोले जो भी हम निर्णायक तरीके से इफेक्टिवली अच्छे तरीके से कॉन्फिडेंटली कोई डिसीजन लेते हैं उसको क्या बोलते हैं? डिसिसिवली। अगला शब्द है रेजोल्यूटली। रेजोल्यूट है इसका फर्स्ट फॉर्म। तो रेजोल्यूटली का मतलब होता है डिटरमाइंड तरीके से, दृढ़ता के साथ कोई काम करना, उसको क्या बोल रहे हैं? रेजोल्यूटली। अगला शब्द है रेजिलिएंट। रेजिलिएंट का मतलब होता है ऐसा बहादुर व्यक्ति, वीर व्यक्ति, जो साहसी व्यक्ति बोलेंगे, जो किसी भी सिचुएशन से लड़ने की क्षमता रखता हो। जैसे मान लो कहीं भूचाल हुआ और उसका सब कुछ नष्ट हो गया, लेकिन फिर भी वो इंसान ना हार नहीं मानी और फिर से दोबारा उन वस्तुओं का जो नष्ट हो गया उनका निर्माण करने में जुट गया, तो उसको क्या बोलें? साहसी, रेजिलिएंट पर्सन। अगला शब्द है ऑटोक्रेसीज। ऑटोक्रेसी का मतलब होता है निरंकुशता। जब किसी कंट्री में कोई इंसान रूल करता है, एक ही के हाथ में तानाशाह अपने हिसाब से सब कुछ चलाता है, तो उसको क्या बोलेंगे? ऑटोक्रेटिस, ऑटोक्रेटिक रूलर है। जैसे नॉर्थ कोरिया का रूलर है जिमोंग किम जोंग उन, ठीक है, तो इस तरह से। अगला शब्द है सॉवरेंटी। सॉवरेंटी का मतलब होता है जब कोई देश, देश के पास जो अपने देश के बारे में फैसले करने की जो शक्ति होती है उसको बोलते हैं सॉवरेंटी। जैसे हिंदुस्तान है, सोचे के पास जो गवर्नमेंट ऑफ़ इंडिया है, उसके पास जो पावर है कि अपने देश के बारे में फैसले लेने में, लोगों के भले के बारे में, हमारी आर्मी, नेवी, जो भी हमारे देश के बारे में डिसीज़न लिए जाते हैं, वो डिसीज़न लेने की जो पावर है हमारे देश के पास, उसको क्या बोलते हैं? सॉवरेनिटी बोलते हैं। अगला शब्द है कॉग्निसेंट। कॉग्निसेंट का मतलब होता है आपको मतलब किसी का संज्ञान होना, किसी वस्तु, व्यक्ति का संज्ञान होना, यानी नॉलेज होना, यानी अवेयरनेस होना। आपको जैसे पेरेंट्स हैं तो उनको अपने घर का नॉलेज होता है, हर बच्चा का, कौन सा बच्चा क्या कर रहा है, कौन सा पढ़ रहा है, कौन सा नहीं पढ़ रहा है, किसने शरारत की, कौन शरारती है, कौन शरारती नहीं है। तो जब उनको इन सारी चीज़ों का पता होता है तो उसको क्या बोलेंगे? कॉग्निसेंट मतलब उनको अवेयर है, उनको संज्ञान है, वो चीज़ है। तो किसी का संज्ञान होना, अवेयर मतलब ज्ञान होना, मतलब नॉलेज होना, या अवेयरनेस, जागरूकता होना किसी के बारे में, उसको बोलेंगे कॉग्निसेंट। अगला शब्द है सुसेप्टिबल। सुसेप्टिबल का मतलब होता है, ससेप्टिबल का मतलब होता है आसानी से बहुत जल्दी किसी के प्रभाव में आ जाना। जैसे मान लो कोई स्कूल पढ़ते हुए छोटे छोटे बच्चे होते हैं ना, जैसे मान लो टेंथ में, नाइन्थ में, वो किसी की बातों में आ जाते हैं, उनको पता नहीं होता एक्चुअल उतने मैच्योर नहीं होते हैं, कोई भी कुछ भी बोलेगा सही मान लेंगे। और छोटा सा बच्चा है, जैसे दो तीन साल का बच्चा है, उसको नहीं पता खीरा कैसे मीठा होता है, मतलब तरबूजा कैसे मीठा होता है। और उसने एक दिन पूछ लिया अपने पापा जी को कि पापा जी ये तरबूजा कैसे मीठा होता है? तो पापा ने भी झूठ मूठ में कहानी बना दी कि ना जी जब तुम सोए थे रात में ना भगवान जी आए थे और उस सपने में जब तुम सोए थे तब भगवान जी आए थे और उनने चीनी डाली, और बच्चा तो मान गया, बच्चे को लगा सच में ऐसा होता होगा। तो मतलब जो इंसान आसानी से किसी की बातों में आ जाता है इंसान, उसको क्या बोले हैं, मतलब जो बचपन वाली एज होती है, कोई नशे लगने की आदत होती है, बुरी संगति में पड़ने की ऐसा डर रहता है, उन सारी चीज़ों को क्या बोलते हैं, ससेप्टिबल। अगला शब्द है परफंक्टरी। परफंक्टरी का मतलब होता है कि बिना मन के कोई काम किया जाए, मजबूरी है भैया करना पड़ रहा है। जैसे बच्चा कोई पढ़ना तो नहीं चाहता है पर घर वाले पढ़ाना चाहते हैं, अब स्कूल भेजा जाए तो ढीले मन से ना, मतलब वो सिर्फ ड्यूटी पूरी करेगा, हाँ भैया जाना तो पड़ेगा स्कूल, लेकिन इंटरेस्ट नहीं होगा। जब किसी काम को आप बिना इंटरेस्ट के करते उसको क्या बोलते हैं, परफंक्टरी। अगला शब्द है एक्साजरेटेड। एक्साजरेटेड का मतलब होता है किसी बात को ना बढ़ा चढ़ा कर बना देना, मिर्च मसाला लगा के कहना। जैसे कोई सिंपल सी बात होगी ना तो सिंपल सी बात को नहीं बताना, जैसे न्यूज़ चैनल होते हैं बहुत सारे कि छोटी सी बात होती है उसको बढ़ा चढ़ा कर बोलते हैं। कोई किसी ने कुछ, जैसे मान लो कहीं कोई लड़की अपने प्रेमी के साथ भाग जाती है तो क्या करते हैं न्यूज़ वाले, उसी की बार बार पिक्चर दिखाते हैं, ये देखिए ये लड़की है, ये देखिए ये लड़की है, मतलब ऐसे जब वो करते हैं उसको क्या बोलते हैं, बढ़ा चढ़ा कर बता देते हैं। अगला शब्द है स्करुलिटी। स्करुलिटी का मतलब होता है गाली गलौज करना किसी को, एब्यूजिव लैंग्वेज यूज़ करना किसी के प्रति, तो उसको बोलते हैं स्करुलिटी। अगला शब्द है एनिमेडवर्शन। एनिमेडवर्शन का मतलब होता है किसी की निंदा करना।
किसी के बारे में भला बुरा कहना, आलोचना करना कि वो ऐसा है, वो ऐसी है, वो ये है, वो वो है, इस तरह की जब बातें की जाती हैं तो उसको क्या बोलते हैं? एनिमेडवर्शन। अगला शब्द है, यानी आज की इस लेक्चर का लास्ट जो शब्द है वो है डिस्कॉर्डेंट। डिस्कॉर्डेंट का मतलब होता है कि जब आपके विचार प्रतिकूल हो, मतलब प्रतिकूल होना, जैसे आपकी सोच और किसी और की सोच में जो अंतर है, प्रतिकूलता है, जैसे मान लो एक तरह से आप सोचते हैं, उसके अपोजिट ही दूसरा इंसान सोचता है, तो आप में क्या है, डिस्कॉर्डेंट है, यानी प्रतिकूलता है, असहमति है, असंगति है। जैसे कोई इंसान है, डिस्कॉर्डेंट हम खुद में भी हो सकता है, जैसे मैं कुछ सोता सोचता कुछ हूँ, करता कुछ हूँ, जब मेरे सोचने और करने में थोड़ा सा फ़र्क आ जाता है उसको क्या बोलते हैं, डिस्कॉर्डेंट, डिसोनेंस बोलेंगे। तो उसको मतलब जब हमारे विचारों में और कर्मों में फ़र्क आ जाता है उसको भी डिसोनेंस बोलते हैं, डिस्कॉर्डेंट बोलते हैं। इसी तरह जब मेरे विचारों में किसी दूसरे इंसान के विचारों में अंतर आ जाए, हमारे जो प्रतिकूल उसको बोल रहे अंतर है उसको क्या बोल रहे हैं, प्रतिकूल, यानी डिस्कॉर्डेंट हैं, हम एक दूसरे से असहमत हैं, हमारे विचारों में असंगति है, एक जैसे नहीं है। तो इसी के साथ पढ़ते रहिए, बढ़ते रहिए और हमेशा उत्साहित रहिए और रखिए अपना खूब सारा ध्यान। धन्यवाद।